नमस्कार, मैं हूं सौरभ कौशिक और आप देख रहे हैं news makers. News maker series में आज बारी है बिहार के भावी मुख्यमंत्री की। भावी मुख्यमंत्री, भला ये भावी मुख्यमंत्री कौन है? जी हाँ, ये किसी को नहीं पता है कि बिहार का भावी मुख्यमंत्री कौन है, पर चार ऐसे कैंडिडेट हैं जिनमें से कोई ना कोई बिहार का भावी मुख्यमंत्री बनेगा। इसके अलावा कोई डार्क हॉर्स है तो उसके बारे में हम जानते नहीं हैं। तो जानते हैं इन्हीं चारों कैंडिडेट्स के बारे में, इन चारों की कैंडिडेसी के बारे में, इन चारों की उम्मीदवारी के बारे में कि इन चारों में कौन बन सकता है बिहार का अगला मुख्यमंत्री। पहले नंबर पर बात करते हैं nitish kumar की। nitish kumar ने एक सरप्राइज फेंका है। जी हाँ, सरप्राइज। आखिरी की 78 सीट पे इलेक्शन होने से ठीक दो दिन पहले अंतिम चुनाव प्रचार वाले दिन nitish kumar ने कहा कि ये उनका आखिरी चुनाव है। 69 इयर्स, उनहत्तर साल उनकी एज है। उनहत्तर साल राजनीति में ऐसी एज नहीं होती है जिसमें कि आदमी कह दे कि ये मेरा आखिरी चुनाव है। खास तौर पे वो व्यक्ति जो व्यक्ति पांच बार मुख्यमंत्री रह चुका हो बिहार का और पीएम बनने का सपना देखता रहा हो। जी हाँ, पास्ट में वो पीएम बनने का सपना देखते रहे हैं। एनडीए के समय में जब वो बिहार के मुख्यमंत्री थे, जब नरेंद्र मोदी को एनडीए ने पीएम का कैंडिडेट अनाउंस किया था, उस समय वो अलग हो गए थे एनडीए से। और उस समय जो है, क्योंकि उनकी महत्वाकांक्षा थी, ये सभी लोगों को मालूम है कि वो अपने आप को एज ए विकास पुरुष प्रोजेक्ट करना चाहते थे और वो उम्मीद कर रहे थे कि उन्हें वोट पड़ेगा और वो शायद कहीं ना कहीं अपने में पीएम को ढूंढ रहे थे, लेकिन ऐसा हो ना सका। तो nitish kumar 1977 में पहली बार विधानसभा का चुनाव लड़े थे और राजनीति में उन्हें 43 साल हो चुके हैं, बहुत ही मजे हुए खिलाड़ी हैं। अब या तो उन्होंने इसलिए बोला कि वाकई वो अपने वर्ड्स को मीन करते थे और वो 69 इयर्स की एज में, उनहत्तर साल की एज में अपना वाकई आखिरी चुनाव लड़ रहे हैं, या फिर ये एक पॉलिटिकल इमोशनल कार्ड है या स्टंट है आखिरी दौर में वोटिंग अपने फेवर में कराने का, क्योंकि आखिरी दौर की वोटिंग तक ऐसी चर्चा शुरू हो गई कि tejashwi yadav की रैलियों में ज़्यादा लोग आ रहे हैं और इससे जो है एनडीए के लोग थोड़े चिंतित हो गए, jdu और bjp के लोग थोड़े से चिंतित हो गए, क्योंकि तेजस्वी की रैली में आखिरी के हफ्ते में तेजस्वी जहां-जहां जा रहे थे उनकी रैलियों में अच्छी भीड़ आ रही थी और इससे तेजस्वी भी यंग ब्लड है, उनमें जोश आ रहा था, तो तेजस्वी ने भी ताबड़तोड़ रैली पे रैली करी है।
तो nitish kumar, अब उनका क्या होगा? nitish kumar अटल बिहारी वाजपेयी की गवर्नमेंट में केंद्र में मंत्री थे। साल 2005 में उन्होंने बिहार का रुख किया, वो बिहार के सीएम बने। उसके बाद पिछले 15 साल में एक छोटा सा समय अगर हम निकाल दें, जब जीतन राम मांझी बिहार के मुख्यमंत्री बने थे, ज़्यादातर समय बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ही रहे हैं। तो nitish kumar पे bjp भी भरोसा करती है और पीएम ने एक चिट्ठी लिखी है और इस चिट्ठी को पीएम ने ट्विटर पे भी साझा किया है। उन्होंने कहा है कि वो बिहार में जो काम करना चाहते हैं उसके लिए उन्हें nitish kumar की ज़रूरत है। उन्होंने अपील करी है बिहार की जनता से कि वो nitish kumar के पक्ष में वोटिंग करें, उनको मजबूत करें। तो ये हमने जाना nitish kumar के बारे में कि nitish kumar उनके कितने चांसेस हैं सीएम बनने के। अब हम चलते हैं tejashwi yadav की तरफ। 32 साल के tejashwi yadav, जी हाँ 32 साल के हैं सिर्फ, उनकी एज महज 32 साल है और वो आईपीएल भी खेल चुके हैं। 32 साल के tejashwi yadav बिहार के उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं और वो देश के सबसे युवा उप मुख्यमंत्री थे। जी हाँ, वो बहुत कम एज में उप मुख्यमंत्री बन गए थे। tejashwi yadav lalu yadav और राबड़ी यादव के बेटे हैं। tejashwi yadav अपने परिवार से मुख्यमंत्री बनने वाले तीसरे व्यक्ति होंगे अगर वो ये इलेक्शन जीत जाते हैं। जी हाँ, लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी के बाद tejashwi yadav तीसरे व्यक्ति होंगे जो कि अपने एक ही परिवार से जो कि मुख्यमंत्री बनेंगे अगर वो बनते हैं तो, और ऐसा भारत में बहुत कम हुआ है। tejashwi yadav ने इस इलेक्शन में पूरी जान लगा दी। tejashwi yadav ने कुल मिला के दो सौ सैंतालीस रैलियां करी। जी हाँ, दो सौ सैंतालीस रैलियां। बिहार में कुल विधानसभा की सीट्स कितनी है? 243। लेकिन tejashwi yadav की रैलियां कितनी हैं? दो सौ सैंतालीस। उन्होंने नीतीश को टारगेट किया है। नीतीश के चुनावी क्षेत्र नालंदा में, जी हाँ, नीतीश का चुनावी क्षेत्र है नालंदा, वहां पर tejashwi yadav ने कुल 4 रैलियां की हैं। अब आप सोचिए, एक विधानसभा क्षेत्र जो है उसका साइज ही कितना होता है, उसमें कितने लोग होते हैं वोट करने वाले। लेकिन tejashwi yadav जो है वो समय भूले नहीं है जब उन पे करप्शन का आरोप लगा था और उन्हें बिहार के डिप्टी सीएम का पद छोड़ना पड़ा था और nitish kumar जो है वो bjp के साथ चले गए थे, तो वो बात तो तेजस्वी के दिल में है। tejashwi yadav लगातार पूरी कैंपेन में कहते रहे कि nitish kumar को रिटायर हो जाना चाहिए, nitish kumar को संन्यास ले लेना चाहिए। और nitish kumar ने आखिरी दिन यही अनाउंसमेंट कर दिया कि ये उनकी ज़िंदगी का आखिरी चुनाव है और इसके बाद वो संन्यास ले लेंगे।
इसको पी चिदम्बरम, जी हाँ, पूर्व केंद्रीय मंत्री और congress के दिग्गज नेता पी चिदम्बरम मर्सी प्ली के तौर पे देख रहे हैं। वो कह रहे हैं कि nitish kumar ने हार स्वीकार कर ली है और अब वो एक मर्सी प्ली यानी कि क्षमा याचना मांग रहे हैं। कुल दो सौ सैंतालीस में से सैंतालीस रैलियां tejashwi yadav ने congress के लिए करी हैं। वहीं तेईस चुनावी मीटिंग उन्होंने लेफ्ट पार्टीज के लिए की है। लेफ्ट पार्टीज में मुख्य तौर पे बिहार में cpiml आता है। बिहार में cpiml के लिए tejashwi yadav ने बहुत मेहनत करी है। chirag paswan, जी हाँ, chirag paswan ने एक स्टेटमेंट दिया है जो कि tejashwi yadav के फेवर में जाता है। nitish kumar के अगेंस्ट तो है ही, पर tejashwi yadav के फेवर में जाता है। chirag paswan ने कहा है कि 10 नवंबर के बाद रिजल्ट्स आ जाने के बाद nitish kumar जिस तरीके से नरेंद्र मोदी के सामने नतमस्तक हुए थे, उन्होंने उस समय की याद दिलाई है कि पहले कैसे nitish kumar हमेशा नरेंद्र मोदी को कोसा करते थे और बाद में उनके सामने नतमस्तक हुए। उनका कहना है कि उसी तरह, ठीक उसी तरह nitish kumar इस बार tejashwi yadav के सामने नतमस्तक होंगे। जी हाँ, tejashwi yadav के सामने। nitish kumar आमतौर पे tejashwi yadav के बारे में कुछ ज़्यादा बोलना अवॉइड करते हैं और sushil kumar modi जो है वो ऐसा कहा जाता है कि सुबह शाम दिन रात जो है वो tejashwi yadav के अगेंस्ट ही बोलते रहते हैं, लालू के परिवार के अगेंस्ट बोलते रहते हैं। तो tejashwi yadav इस बार कॉन्फिडेंट दिख रहे हैं, उनकी रैलियों में भीड़ आ रही है। chirag paswan भी tejashwi yadav के अगेंस्ट नहीं बोल रहे हैं। chirag paswan सिर्फ इतना कहते हैं कि हम bjp के साथ मिलके सरकार बनाएंगे और नरेंद्र मोदी बहुत बढ़िया पीएम है, उनकी लीडरशिप बढ़िया है। यहाँ पर हमें यह भी देखना होगा कि tejashwi yadav ने नरेंद्र मोदी के खिलाफ कुछ नहीं बोला। यहाँ तक कि जब नरेंद्र मोदी ने एक रैली के दौरान जंगल राज का युवराज tejashwi yadav को बताया, तब भी उन्होंने अपना संयम नहीं खोया और वो कुछ नहीं बोल रहे हैं। इसके पीछे क्या स्ट्रेटेजी है? इसके पीछे एक बहुत ही सिंपल स्ट्रेटेजी है। जहां जहां विपक्ष ने जिस जिस प्रदेश में, ऐसा राजनीतिक विश्लेषक मानते हैं, जिस जिस प्रदेश में विपक्ष ने नरेंद्र मोदी पर हमला किया है, नरेंद्र मोदी के खिलाफ बोला है, पॉलिटिकली उनके अगेंस्ट गए हैं, वहां वहां विपक्ष को नुकसान होता है, क्योंकि नरेंद्र मोदी एक बहुत बड़ा ब्रांड है, नरेंद्र मोदी बहुत पॉपुलर हैं। तो इसलिए पहले तो वो नरेंद्र मोदी की पॉपुलैरिटी को और ज़्यादा नहीं बढ़ाना चाहते हैं। दूसरी बात, एक tejashwi yadav, एक जो कमी है रही है rjd में, जो उन पर करप्शन के आरोप लगते रहे हैं, और rjd में आपको देखना होगा कि rjd के नेता जो लालू प्रसाद यादव हैं वो जेल में हैं, तो tejashwi yadav जंगल राज की बात ना आए, lalu yadav की बात ना आए, इसका खास तौर पे ध्यान रख रहे हैं। किसी भी पोस्टर में लालू का फोटो और लालू का जिक्र नहीं है। tejashwi yadav ये चुनाव अपने बलबूते पर लड़ रहे हैं और nitish kumar को हेड ऑन ले रहे हैं। तो ये हमने जाना tejashwi yadav के कैंडिडेचर के बारे में कि क्या वो बन सकते हैं बिहार के सीएम। अब हम जानते हैं chirag paswan के बारे में। क्या chirag paswan बन सकते हैं बिहार के मुख्यमंत्री या उप मुख्यमंत्री? अब इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। chirag paswan की पार्टी है लोजपा। लोजपा जो है वो 130 सीट पर चुनाव लड़ रही है। बिहार में टोटल सीट्स हैं 243, 243, और लोजपा उसमें से 130 पर चुनाव लड़ रही है। लोजपा ने लगभग हर उस सीट पे जहां-जहां jdu के कैंडिडेट्स हैं, यानी nitish kumar के उम्मीदवार हैं, वहां-वहां अपने उम्मीदवार उनके सामने खड़े किए हैं। मतलब साफ है, chirag paswan के निशाने पर nitish kumar हैं और chirag paswan इस बात का खास ध्यान रखते हैं कि कभी भी कुछ भी ऐसा संदेश ना जाए कि वो bjp के अगेंस्ट हैं। वो लगातार प्रधानमंत्री की तारीफ करते रहते हैं। वो ये भी कहते हैं कि मैं मुख्यमंत्री पद का दावेदार नहीं हूं। साथ ही chirag paswan बार-बार कहते हैं कि 10 नवंबर का नतीजा उनके पक्ष में आएगा और वो bjp के साथ मिलकर बिहार में अगली सरकार बनाएंगे। chirag paswan ने ये तो साफ कर दिया है कि वो मुख्यमंत्री के उम्मीदवार नहीं है, यानी कि वो एक ये भी संदेश दे रहे हैं या छिपा हुआ संदेश ये भी है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो वो या तो उप मुख्यमंत्री बन जाएंगे या फिर जो है sushil modi के लिए वो एक सीएम की कुर्सी या bjp के लिए सीएम की कुर्सी खाली छोड़ने की बात भी कह रहे हैं। लेकिन jdu का कहना है कि chirag paswan की एक या दो सीट भी नहीं आएंगी। chirag paswan वहीं कहते हैं कि nitish kumar को 10 नवंबर के बाद मुख्यमंत्री का बंगला खाली करना ही होगा। nitish kumar ने 5 साल में कुछ नहीं किया है। nitish kumar ने 5 साल में जो किया है वो एक राज की बात है जिसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता है। वो लगातार कहते आए हैं कि nitish kumar ने विकास नहीं किया है। वो nitish kumar के बारे में ये भी कह रहे हैं अब कि अगर nitish kumar रिटायर भी हो जाते हैं तो भी वो करप्शन के केसेस की जांच करेंगे और nitish kumar का इन्वॉल्वमेंट पाए जाने पर वो nitish kumar को जेल में भी डालेंगे। यानी कि उन्होंने पूरा मोर्चा nitish kumar के अगेंस्ट खोल रखा है। उनकी सक्सेस इसमें है कि nitish kumar की कम से कम सीट्स आएं, ताकि अगर सरकार बनाने की हालत में आती है bjp तो वो bjp के साथ जाएं और jdu का रिप्लेसमेंट bjp को बिहार में एलजेपी यानी कि लोक जनशक्ति पार्टी मिल जाए। तो ये थी चिराग पासवान की मुख्यमंत्री या उप मुख्यमंत्री पद के बारे में दावेदारी। पिता रामविलास पासवान के निधन के बाद चिराग पासवान के लिए ये चुनाव निर्णायक साबित हो सकता है। निर्णायक कैसे? चिराग पासवान के लिए ज़रूरी है कि वो लोजपा की नैया इस इलेक्शन में पार लगाएं, लोजपा को अच्छी सीटें दिलाएं। अगर चिराग पासवान इसमें कामयाब नहीं हो पाते हैं या लोजपा को मुंह की खानी पड़ती है चुनाव के मैदान में, तो भविष्य में नेतृत्व को लेकर सवाल उठ सकते हैं लोजपा में। और चिराग पासवान ऐसी सिचुएशन बिल्कुल नहीं चाहेंगे। वो चाहेंगे कि वो लोजपा के निर्विरोध अध्यक्ष बने रहें। अब बात करते हैं बिहार के मौजूदा उप मुख्यमंत्री sushil kumar modi की दावेदारी के बारे में कि क्या वो बिहार के अगले या भावी मुख्यमंत्री बन सकते हैं। sushil kumar modi, जैसा कि उनके बारे में ज़्यादातर लोग जानते हैं, ज़्यादातर लो प्रोफाइल रहना पसंद करते हैं। sushil kumar modi तेरह साल की उम्र में संघ में शामिल हो गए थे, आरएसएस के मेंबर बन गए थे। वो संघ के और bjp के विश्वास पात्र हैं। उन्हीं की मेहनत की वजह से ऐसा माना जाता है कि जो चारा घोटाला है वो हमारे सामने आया। माना जाता है कि sushil kumar modi की वजह से ही अंत में लालू को जेल जाना पड़ा, क्योंकि sushil kumar modi लगातार करप्शन के केसेस निकाल रहे थे lalu yadav, राबड़ी देवी और tejashwi yadav के बारे में। sushil kumar modi लगातार अभी भी वही काम कर रहे हैं। वो rjd में खास तौर पे lalu yadav के परिवार को घेर रहे हैं, वो उनके बारे में लगातार स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। tejashwi yadav के बारे में वो कहते हैं कि क्रिकेट में फेल, बिजनेस में फेल, फिर बत्तीस साल की उम्र में बावन संपत्तियां, जी हाँ बावन संपत्तियां उनके पास कैसे आई। वो लगातार ऐसी ही बातें राबड़ी देवी के बारे में भी कहते हैं और lalu yadav के बारे में तो हमेशा से कहते रहे हैं। तो sushil kumar modi जो है वो एक कैंडिडेट हो सकते हैं सीएम के, लेकिन उस सूरत में जब jdu की सीटें कम रह जाएं या jdu पूरी तरीके से बाहर हो जाए और jdu को रिप्लेस कर दे एलजेपी, लोक जनशक्ति पार्टी, यानी चिराग पासवान की पार्टी, क्योंकि चिराग पासवान ये पहले ही कह चुके हैं कि वो मुख्यमंत्री के दावेदार नहीं हैं। चिराग पासवान हो सकता है कि उप मुख्यमंत्री के पद में थोड़ा सा इंटरेस्ट लें या केंद्र में वो मंत्री बनना चाहेंगे, क्योंकि उनके पिता रामविलास पासवान के निधन हो जाने के बाद उनकी पार्टी से कोई मंत्री बना नहीं है केंद्र सरकार में। sushil kumar modi को जो चैलेंज है वो ये आ सकता है, bjp की ज़्यादा सीटें और लोजपा के साथ मिलकर सरकार बनाने पर sushil kumar modi के लिए एक चैलेंज आ सकता है कि bjp का सेंटर से कोई कैंडिडेट ना आ जाए, रविशंकर प्रसाद या कोई और नाम जो कि जिसके बारे में हम नहीं जानते हैं, या कोई डार्क हॉर्स जो बिहार से है, जिसे आरएसएस का समर्थन हो, bjp उसे नॉमिनेट कर दे बिहार का सीएम। लेकिन जानकार मानते हैं कि इसकी संभावनाएं कम हैं। सुशील कुमार मोदी ने बिहार में बहुत मेहनत करी है, वो 50 साल से पार्टी के लिए, संघ के लिए और पार्टी के लिए वहाँ काम कर रहे हैं। तो ऐसा माना जा रहा है कि सुशील कुमार मोदी ही सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं बिहार में अगर bjp की सरकार आती है तो सीएम बनने के लिए। तो आज हमने न्यूज़ मेकर सीरीज़ में जाना कि कौन हो सकता है बिहार का भावी मुख्यमंत्री। न्यूज़ मेकर सीरीज़ में कल बारी आएगी किसी और हस्ती की। तब तक देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए IANS फीड्स।